Hello friends, welcome to Learn Services, this is Ram Soni. बहुत बड़ी इंफॉर्मेशन है, UPSC ने फाइनली अपना ऑफिशियल कट ऑफ जारी कर दिया है। आपको पता होना चाहिए UPSC का किसी भी स्टेज का, चाहे प्रीलिम्स का हो, चाहे मेंस का हो, चाहे इंटरव्यू का हो, इसका जो कट ऑफ है, फाइनल जो कट ऑफ आता है वो फाइनल रिजल्ट आने के बाद ही आता है। आपको पता होना चाहिए UPSC का रिजल्ट फाइनली आ चुका है। बिहार से हैं, उनकी फर्स्ट रैंक, मध्य प्रदेश से सेकंड रैंक, उत्तर प्रदेश से थर्ड रैंक लगी है, ये आप लोग ऑलरेडी जानते हैं। लेकिन यहाँ पे ये बात करते हैं सबसे महत्वपूर्ण चीज, और वो है कट ऑफ। इस कट ऑफ की यदि बात करें तो यहाँ पर ये तीनों ही स्टेज से कट ऑफ आ गया है। प्रीलिम्स से कट ऑफ आ गया है, मेंस में कितना कट ऑफ गया वो भी आ गया है, साथ में फाइनली कट ऑफ कितना गया इनके बारे में। यदि हम प्रीलिम्स की बात करें, यहाँ पर दो पेपर होते हैं, आपको पता होना चाहिए। 200 नंबर का आपका जीएस होता है, 200 नंबर का यहाँ पे सी सेट होता है। सी सेट यहाँ पे महज क्वालिफाइंग होता है, सिर्फ और सिर्फ जीएस के मार्क्स काउंट के आते हैं। अब इसमें देखिए जनरल कट ऑफ गया है 92.51, अब तक का कह सकते हैं सबसे कम कट ऑफ है। ईडब्ल्यूएस की हम बात करें तो यहाँ पे कट ऑफ गया है 77.55, मतलब आप कह सकते हैं ईडब्ल्यूएस कट ऑफ कितना कम गया है। देखिए महज सैंतीस अड़तीस क्वेश्चन में आपका सिलेक्शन हो रहा है, इतना कम कट ऑफ ईडब्ल्यूएस गया है। एवनली अदर बैकवर्ड क्लास से भी कम गया है। देखिए ईडब्ल्यूएस क्या होता है, देखिए ईडब्ल्यूएस के जो लोग होते हैं एससी, एसटी और ओबीसी के लोग जो हैं ईडब्ल्यूएस कैटेगरी का इस्तेमाल नहीं कर सकते। यदि आप एससी, एसटी, ओबीसी बिलोंग करते हैं, ये आप ईडब्ल्यूएस में नहीं आ सकते। यदि आप इस कैटेगरी का नाम लिखते हैं, ईडब्ल्यूएस में आमतौर पर केवल जनरल कैटेगरी के लोग ही आते हैं। तो यहाँ पे कट ऑफ क्या है 77.55। ओबीसी की बात करें, यहाँ पे कट ऑफ गया 89.12, मतलब जनरल और ओबीसी कट ऑफ में भी थोड़ा डिफरेंस रहता ही, वो रहता ही है। एससी का जो कट ऑफ है ये गया है 74.84, एसटी का गया है 68.87। लेकिन सबसे महत्वपूर्ण है economically weaker section cut off जो है काफी नीचे जा रहा है। इसके अलावा बहुत सारी कैटेगरीज हैं, पीडब्ल्यूबीडी 1 है, 2 है, 3 है, 5 है, तो ये सब अलग अलग कैटेगरी है। यदि हम बात करें मेंस की, मेंस में कट ऑफ गया है 736, ये है जनरल का। अब देखिए क्या हम बात कर रहे हैं, देखिए एक्चुअली क्या है कि जो मेंस होता है कितने नंबर का होता है, 1750 नंबर का होता है। अब इसमें पेपर 1 हो गया, जीएस पेपर 1 हो गया, जीएस पेपर 2 हो गया, जीएस 3 हो गया, जीएस 4 हो गया, इसके बाद ऑप्शनल हो गया, दो ऑप्शनल के दो पेपर हो गए। तो ये सारे पेपर मिला के यदि हम बात करें तो यहाँ पर देखा है, इसके अलावा ऐसे का भी एक पेपर होता है, तो इस हिसाब से देखें तो होता है 1750 नंबर। इसमें गया है 736, ईडब्ल्यूएस गया है 667, ओबीसी की बात करें ओबीसी कट ऑफ 698 है, मतलब ओबीसी कट ऑफ जो है इकोनॉमिकली वीकर सेक्शन से अधिक जा रहा है। मतलब बेसिकली आप कह सकते हैं economically weaker section cut off हमेशा ही हमेशा ऑलमोस्ट सारे एग्जाम में ही कम जा रहा है। शेड्यूल कास्ट की बात करें यहाँ पे गया 680, शेड्यूल ट्राइब का 682 गया है। ये काफी सरप्राइजिंग है कि शेड्यूल ट्राइब का जो कट ऑफ है इस बार एससी से ऊपर गया है। पीडब्ल्यूबीडी बाकी बहुत सारी कैटेगरीज हैं, यहाँ पे थोड़ी कम जाता है। पीडब्ल्यूबीडी 5 जो है सबसे काफी डिफिकल्ट कैटेगरी होती है इनको परफॉर्म करना, तो यहाँ पे सबसे कम गया। फाइनल की बात करें, फाइनल में 1750 में जब आप 275 नंबर इंटरव्यू के ऐड करते हैं, 275 नंबर तो हो जाता है आपके कितने नंबर, दस टू थाउजेंड कितना हो जाएगा? Two thousand twenty five और दो हज़ार पच्चीस नंबर, तो इसमें कट ऑफ गया है 944 नंबर। इस हिसाब से हम देखें तो यहाँ पे जनरल का 944 है, ईडब्ल्यूएस का 894 है, ओबीसी का 907 है, इसके एससी का 875 है, एसटी का 876 है। तो इस बार यदि हम देखें तो एसटी का जो कट ऑफ है वो एससी की तुलना में देखा जाए तो कंपेरेटिवली ज़्यादा गया है और ये काफ़ी इंटरेस्टिंग है। That's one of the very interesting thing. But anyway now यहाँ पे यदि हम बात करें UPSC की बात करें तो आपको पता होना चाहिए कट ऑफ मार्क्स देखा जाए तो यहाँ पे 33 मार्क्स जो है आपको सी सैट पेपर में क्वालिफाई करना जरूरी होता है। मतलब आप जब सी सैट देने जा रहे हो 33% मार्क्स से आपको स्कोर करना होता है, बहुत ज़्यादा स्कोर नहीं करना होता। बाकी यदि आप इंडिविजुअल पेपर दे रहे हैं तो वहां भी आपको हर एक पेपर में 10% मार्क्स स्कोर करना जरूरी होता है। यदि आप किसी भी पेपर में 10% से कम नंबर स्कोर करते हैं मेंस में तो आपका पेपर फिर कॉपी चेक नहीं होगी, तो ये भी आपको ध्यान रखना होता है। तो ये रहा ये सिविल सर्विस कट ऑफ के बारे में। इसके अलावा I am sure जो लोग क्वालिफाई कर गए होंगे उनको कॉन्ग्रेचुलेशन, जो लोग क्वालिफाई नहीं कर पाए किसी कारणवश तो आप लोग दिल छोटा ना करें। लाइफ में बहुत सारी चीज़ें हैं, आपको अगली जो अटेम्प्ट है पूरी शिद्दत के साथ ट्राई करना चाहिए। जो भी कमियां हैं, जो कमजोरियां आपकी रही हैं, उस चीज़ को आइडेंटिफाई करें और वहाँ पे प्रॉपर तरीके से काम करें। डेफिनेटली वो आप सब कुछ कर पाएंगे जो अपनी ज़िंदगी में चाहते हैं। लेकिन अपने अंदर सबसे महत्वपूर्ण चीज़ है वो है विश्वास। विश्वास बना रखना जरूरी है और एक जिद भी होना चाहिए कि हम ये करके दिखाएंगे। तो ये चीज़ें भी इंपॉर्टेंट है। यदि आप इन चीज़ों को अपनी लाइफ में इनकॉर्पोरेट करते हैं और साथ में इस समय सबसे बड़ा महत्वपूर्ण चीज़ है रिवीजन। रिवीजन को यदि आप प्रॉपर करते हैं, चूंकि आपका UPSC का प्रीलिम्स होने वाला है, चूंकि कुछ ही दिन बचे हुए, ज़्यादा टाइम बचा भी नहीं है, तो आप लोग प्रॉपर तरीके से रिवीजन करें। और सबसे महत्वपूर्ण बात यह है कि लाइफ में एक सिविल सर्विस एस्पिरेंट की लाइफ में अप्स एंड डाउन्स आते रहते हैं, तो उससे आप ज़्यादा डिमोरलाइज ना हो। सबसे महत्वपूर्ण चीज़ मैं आपको यही कहना चाहूँगा। और इस फाइन अपना जो टारगेट बनाएं प्रॉपर तरीके से, कितना रिविजन करना है हमें इस दिन में कर लेना है, तो आप उसको प्लान करें। यदि चीज़ें नहीं हो पाती हैं तो आप उसको रिप्लान करें। Planning replanning is the part of life. Anyway, ये रहा डिस्कशन। इसके अलावा जो हमारे नए फ्रेंड्स हैं वो हमारा Learn Services नाम का Telegram Group ज्वाइन कर सकते हैं। यहाँ पे क्लासेस की इन्फॉर्मेशन शेयर की जाती है, या इन केस UPSC में कोई भी आपकी क्वेरीज हैं रिगार्डिंग एनीथिंग तो आप नीचे कमेंट करके पूछ सकते हैं। यदि आपको पढ़ाई में कोई दिक्कत आ रही है या आपको पढ़ाई करने में किसी तरह का इशू है, नोट्स बनाने में कोई इशू है, तो आप नीचे कमेंट करके पूछ सकते हैं। डेफिनेटली मैं उस पर रिप्लाई करूंगा। सिविल सर्विसेज के लिए Learn Services completely fully dedicated है। जो भी आपके रिक्वायरमेंट्स हैं उसको हम जरूर फुलफिल करते हैं, लेकिन आपकी जो रिक्वायरमेंट है आप नीचे कमेंट करके पूछ सकते हैं। डिस्कशन को वाइंड अप करते हैं। अपने सभी यार दोस्तों को वीडियो जरूर शेयर कर दीजिएगा जिससे उनको पता चल पाए बेसिकली कट ऑफ कितना आता है। मुलाकात करते हैं आप उस फिर, तब तक के लिए बाय एंड टेक केयर।